हेलो फ्रेंड्स आज हम जिस फिल्म का रिवू करेंगे उसका नाम है चोक्ट पैसा बोलता है इस फिल्म को डिरेट किया है अनुरा कशप ने और यह नेट्फ्रिक्स का ओर्जिनल फिल्म है सुरुमें बता दू कि यह जो फिल्म है इसका टेलर देखके आप समझेंगे कि इसका जो कॉंसेप्ट है यह बहुत ही अच्छा है और इस फिल्म का स्टोरी का कॉंसेप्ट यूनिक ही है अब आदे इस फिल्म का कास्ट के वर्में बत कर लेते हैं साया मीखेर एस सरीता पिल्लाई और रोसन मैथ्यू एस सुसंद पिल्लाई अब मैं इसका स्टोरी के वर्में बत करूंगा यह अब आप देख सकते हैं सरीता पिल्लाई जो बैंक पे नौकड़ी करता है और उसका husband सुसन पिल लाई जो एक unemployed अदमी है मगर पहले तो उन दोनों के बीच पैसे लेके adjustment में बहुत problems होता है फिर उन दोनों के life पे turns तब आता है जब सरीदा को एक दिन रात पे अपने घर पे basin के pipe के अंदर से कुछ पैसे मिनने लगता है और यह सब चलते चलते एक दिन demonetization हो जाता है फिर उन दोनों के life पे क्या effect पढ़ता है इसके लिए तब को इस movie को पुड़ा देखना पड़ेगा अब मैं इस film का execution के बड़ा में बात करूंगा इस film के execution के कुछ positive points भी है negative points भी है मैं उन नोनों points के बड़े में details में बात करूंगा एक चीज जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि इस film का story में हमें कुछ नया चीज दिखाने का कोशिस किया गया है मतलब इसका जो concept है यह नया है और इस film में demonetization का मतलब इस time demonetization हुआ था उस time क्या क्या problems हुआ था आम अदमियों को किस तरीके का problems को face करना पड़ा था उसका एक जलग भी हम इस film पे देख सकते है और इस film में जो main character है जो main character का family है वहाँ पे जो family problems दिखाए गया है वो बहुत reality का करीब लगा मुझे मगर इस film में मुझे जो expectation बहुत जयादा था वह इस film का thrill का मगर इस film में thrill तो है मगर वो high level का नहीं है मुझे लगता है कि इस film में थोड़ा और thrill को build up करक किया जा सकता था और इस film का हार एक scene का जो explanation है उस explanation को मुझे लगता है थोड़ा और भी अच्छी तरीके से develop और explain करना चाहिए था क्योंकि कुछ जगा पे question mark छोड़ दिया गया है मतलब उस जगे को अच्छी तरीके से develop नहीं किया गया है अब अब दो इसका screenplay के बड़ा में बत कर लेते अनुरा कस्टप का फिल्म में हम ज्याते से ज्याता serious moments ही देख पाते है और इस फिल्म का ज्याता तर पार्ट serious moments ही है मतलब ये फिल्म एक serious फिल्म है और ये फिल्म आपको सुरू से अपने साथ engage करके रखता है मतलब इसका screenplay बहुत ही tight और engaging है अगर आप characters का point of view से इस film को देखते है तो ये film आपको tight लगेगा और आप इस film पे board fill नहीं करेंगे अब आता है इस film का character development इस film में character development में बहुत ही अच्छा काम किया गया है इस film के जो main character है सारीता पिल्लाई और सुसंत पिल्लाई इन दोनों के साथ आप सुरू से emotionally connected हो जाते है और बाकी जो character है ये आप से emotionally connection बिल्ड नहीं कर पाता है मगर ये जो character है specially सारीता पिल्लाई ये character आपको बहुत ही अच्छा लगेगा अब अब आद इस film का direction अनुरा कस्व का direction हम लोग सब जानते है इसका direction बहुत ही अच्छा और इस film में भी उसका direction बहुत ही अच्छा है और जो cinematography यह में देखने को मिलता है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा इस film का editing का बत करने तो इस film का editing भी बहुत ही अच्छा है मागर इस film का songs और bgm इस film के ending अच्छा है मगर यह ending थोड़ा और बेटर हो सकता था मगर कुछ जगा पे तो question mark छोड़ दिया गया है यह मैं पहले बोला कि ending का कुछ जगा पे भी छोड़ दिया गया है overall बात किये जाए तो यह movie अच्छा है